नमस्कार। हम राम की रूप सिद्धि का अध्ययन कर रहे थे। हम संपूर्ण सप्तमी विभक्ति तक का अध्ययन कर चुके हैं। आज हम संबोधन के लिए जो कतिपय सूत्र उनका अध्ययन करते हुए उनको समझेंगे। तो संबोधन का तात्पर्य है कि किसी का अपनी ओर ध्यान खींचना संबोधन कहलाता है, यथा हे राम, भो देवदत्त इत्यादि। संबोधन में भी प्रथमा विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। संबोधन के द्योतनार्थ पद के आदि में अथवा कभी अंत में भी प्रायः हे, रे, भोष इत्यादि जो अव्यय है अव्यय है, उनका प्रयोग किया जाता है। कहीं इनका प्रयोग नहीं भी होता है। अब संबोधन के एकत्व की कक्षा में हमें रूप बनाना है तो क्या स्थिति प्राप्त हुई? राम सु। इस अवस्था में अग्रिम सूत्र प्रवृत्त होता है, एक वचनम संबुद्धि। यह कहता है संबोधन में प्रथमा विभक्ति का एक वचन संबुद्धि संज्ञक हो। ये उसकी जो प्रथमा विभक्ति का एक वचन का जो प्रत्यय सु है उसका संबुद्धि संज्ञा कर देता है। संबोधन में प्रथमा का एक वचन संबुद्धि संज्ञक होता है, तो इस सूत्र से संबोधन के सु को संबुद्धि संज्ञा हो जाती है। अ सुलोप के लिए उपयोगी अंग संज्ञा करने वाला सूत्र बताते हैं, यस्मात् प्रत्यय विधि तदादि प्रत्यय अंगम। जो प्रत्यय जिस शब्द से विधान किया जाता है, कोई भी प्रत्यय जिस शब्द से विधान किया जाता है वह शब्द है आदि में जिसके ऐसा शब्द स्वरूप उस प्रत्यय के परे होने पर अंग संज्ञक होता है। तो अब यहाँ पे क्या हुआ, यानी जिस प्रकृति से प्रत्यय का विधान हो वह प्रकृति जिस शब्द रूप के आदि में हो ऐसा प्रकृति सहित वह शब्द रूप उस प्रत्यय के परे होने पर अंग संज्ञक होता है। तो राम सु, यहाँ पे जो राम शब्द से सु प्रत्यय का विधान हुआ है उस प्रत्यय के परे होने पर, यानी सु प्रत्यय के परे होने पर यहाँ पे राम शब्द की अंग संज्ञा हो जाती है। अब जब राम शब्द की अंग संज्ञा हो जाती है तो एक अग्रिम सूत्र काम करता है, एंग ह्रस्वा एंग ह्रस्वात संबुद्धि। ये सूत्र कहता है एगंत अंग अथवा ह्रस्वांत अंग से परे जो हल है उसका लोप हो जाए यदि वह संबुद्धि का हो तो। यदि जो हल है या एगंत अंग ह्रस्वांत अंग से परे कोई भी हल है और वो किसका हो, संबुद्धि का अंग हो, तो उसका लोप हो जाता है। एगंत और ह्रस्वांत अंग से परे संबुद्धि का हल है उसका लोप हो जाता है। जैसे कि एगंत के उदाहरण तो हो गए ए हरे, हे विष्णु आदि, और ह्रस्वांत का उदाहरण तो ये स्वयं है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, उसका लोप हो जाएगा। अब क्या स्थिति थी हमारे पास, रामसु।
राम सु में सा जो यहाँ राम इस ह्रस्वांत अंग से परे, राम में जो अ है उस ह्रस्वांत अंग से परे सा जो ये संबुद्धि का हल है उसका इस सूत्र से लोप हो जाएगा तो केवल राम बच जाएगा और हे आदि शब्दों को साथ में जोड़ने से हे राम, भो राम आदि बनेंगे। इसी प्रकार से हम संबोधन का द्विवचन और बहुवचन भी रूप सिद्ध हो जाएगा, जिसको आसानी से रूप सिद्ध किया जा सकता है। तो संबोधन के तो यहाँ पे समझ गए? तो राम सु जो पहले उसकी संबुद्धि संज्ञा करी, फिर उसके, उसका लोप कर दिया तो राम बचा। संबोधन के द्विवचन और बहुवचन में प्रथमा के कुछ भी भेद नहीं हुआ करता है, भेद संबुद्धि में ही होता है, अतः द्विवचन और बहुवचन में भी स्वयं प्रथमावत सिद्धि कर लेनी चाहिए। तो इस प्रकार हमारे आज राम की रूप सिद्धि कंप्लीट होती है। प्रथमा, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी और संबोधन के संपूर्ण रूपों की सिद्धि हमने पढ़ ली है। इसमें रूप की सिद्धि भी की गई है और उसमें प्रयोग में होने वाले सूत्रों की व्याख्या भी स्पष्ट की गई है। आशा है कि आप सभी अच्छे भली प्रकार समझ गए। यदि किसी को भी कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसको और स्पष्ट करने के लिए प्रयास करूँगी। आज हम यही पे अध्ययन करते हैं। अब हम अग्रिम रूप सिद्धियों का अजंत, स्त्रीलिंग, रमा की रूप सिद्धि का अध्ययन अग्रिम वीडियो में करेंगे। आज हम यहीं पे इसे समाप्त करते हैं।